आगे आंसर बताओ। Nobody believed her being a spy, उसके स्पाई होने को किसी ने भी बिलीव नहीं किया, मतलब किसी ने भी मतलब भरोसा नहीं किया उसके जासूस होने पर। मतलब किसी ने कहा होगा ये जासूस है, लेकिन किसी ने बिलीव ही नहीं किया। बिलीव का मतलब होता है सच मानना, मतलब किसी ने भी इस बात को सच नहीं माना कि वो जासूस है। बताओ, she was not believed being a spy by anybody, a spy was not believed being her by anybody, her being a spy was not believed by anybody, she was not believed to be a spy by anybody. चलो आंसर दो जल्दी से। ये वैसे इजी क्वेश्चन है, देखने में भले ही टेढ़ा लगे बट ये आसान है। इधर उधर की बातें बच्चे मत किया करो, क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन पढ़ाई लिखाई की बात करो, ठीक है। बहुत सा बच्चा रहेगा उसकी कभी शिकायतें ही खत्म नहीं होंगी, कुछ की सलाह नहीं खत्म होंगी, कुछ ज्ञानचंद हैं वो सलाह देते रहते हैं हर समय, सर ऐसे कर लो वैसे कर लो, हमें पहले बता दो, हमें बाद में बता दो, ये कर दो वो कर दो। कुछ हैं उनकी शिकायतें नहीं खत्म होती, ठीक है। कुछ हैं भाई हाँ क्लास मिली चलो आ जाओ पढ़ते हैं, अच्छे से सीखते हैं, कुछ नई बातें सीखने समझने को मिलेंगी। हम लोग इतना डिस्कशन कर रहे हैं, दो चार नए पॉइंट, आठ दस नए पॉइंट सीखने को मिल जाए तो फ़ायदा हो गया क्लास देखने का, ठीक है। तो उस पर फोकस करोगे और शिकायत में और सलाह देने में लगे रह जाओगे तो वही चूक जाओगे, ठीक है। तो फोकस अभी इस पे करो। शिकायत और सलाह के लिए आपको मैंने अपने व्हाट्सएप नंबर दे रखे, उस पर क्या करो, पढ़ाई चल रही है यहाँ पे फोकस करो, जो चीज़ें बताई जा रही हैं समझाई जा रही हैं क्वेश्चंस पे फोकस करो। यहाँ तुम अपना ज्ञानचंद बनने के चक्कर में लगे पड़े। हम्म चलो अब इसमें देखना, क्वेश्चन देखना, nobody believed her being a spy. ये इतना इजी क्वेश्चन है, बिलीव्ड वर्ब है और ये ऑब्जेक्ट है, नोबडी सब्जेक्ट है, ठीक है। यही है। ये जो हमने पूरा सेंटेंस लिखा है, जब आप इसको पूरे ध्यान से देखोगे तो इसमें नोबडी सब्जेक्ट है, बिलीव्ड वर्ब है, ठीक है। हर बीइंग अ स्पाई जो है ये ऑब्जेक्ट है। अब हर बीइंग अ स्पाई को अगर आप समझ गए हो तो मैं आपको बता देता हूं, बीइंग जो है वो जेरेंड है। Nobody believed what being, whose being, her. तो हर जो है वो डिटर्मिनर है, ध्यान देना, हर यहाँ पर प्रोनाउन नहीं है। देखो असल में होता है क्या, बच्चे कंफ्यूज पता है क्यों हो जाते हैं, बच्चे कंफ्यूज इसलिए हो जाते हैं क्योंकि जैसे मैंने लिखा I know her, और I know her uncle, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो, ये हर जो है ये प्रोनाउन है ऑब्जेक्टिव केस में, ये प्रोनाउन है ऑब्जेक्टिव केस का, ठीक है। ये जो हर है ये प्रोनाउन नहीं है, डिटर्मिनर है, और यहाँ पे अंकल ऑब्जेक्ट है जो कि एक नाउन है, ठीक है। तो नाउन के साथ अगर हम हर को लिख रहे हैं तो हर डिटर्मिनर है, अदरवाइज हर जो है वो प्रोनाउन भी होता है, ऑब्जेक्टिव केस होता है शी का, शी हर होता है ना, जैसे शी हर होता है, शी नॉमिनेटिव केस होता है, हर ऑब्जेक्टिव केस होता है। तो हो गया, आपको सारे बच्चों को समझना ये कि जो यहाँ पे जो बीइंग है ना, ठीक, ये हमारा ऑब्जेक्ट है बिलीव्ड और का। नोबडी बिलीव्ड, किसी ने बिलीव नहीं किया। बिलीव का मतलब होता है किसी बात को सच मान लेना। किस बात को उन्होंने सच नहीं माना? बीइंग ए स्पाई, स्पाई होने को। किसके स्पाई होने को? हुज। तो हुज का रिप्लाई हमने हर लिख दिया। तो जो हर है ना बच्चे, ये हुज का रिप्लाई, ये डिटर्मिनर है। अब अगर ये हर प्रोनाउन होता ऑब्जेक्टिव केस में तो हम इसे सब्जेक्ट बनाते और इनमें से कोई एक सही हो जाता, सॉरी इनमें से कोई एक सही हो जाता अगर ये हर यहाँ पे ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन होता, बट ये प्रोनाउन नहीं है क्योंकि हमें पता है बिलीव्ड और का ऑब्जेक्ट पर्सन नहीं है, एक्शन है, ठीक। तो अगर ये बीइंग हमारा ऑब्जेक्ट है, हर इसका डिटर्मिनर हो गया, तो हर बीइंग ए स्पाई, ये जो पूरी फ्रेज है ना, यही हमारी ऑब्जेक्ट है। अगर यही पूरी ऑब्जेक्ट है तो यही पूरी सब्जेक्ट बन जाएगी। ये आंसर, तो सी ऑप्शन आंसर है। पजेसिव एडजेक्टिव मत कहा करो बच्चे ने, इन्हें कहा करो पजेसिव डिटर्मिनर। सारे बच्चे ध्यान रखेंगे, ठीक है। हाँ, इसको पजेसिव एडजेक्टिव नहीं, इसको पजेसिव डिटर्मिनर कहा करो। ये डिटर्मिनर होता है, ये एडजेक्टिव नहीं होता है। देखो जैसे मैंने लिखा माई कार, ठीक है बच्चे, तो ये जो कार वर्ड है यहां पर ये नाउन है। डिटर्मिनर्स में जब फंडामेंटल्स में पढ़ा रखा है, बट कुछ बच्चे हैं ना, पता नहीं या तो पढ़ते नहीं है, आधा अधूरा लेक्चर देखते हैं, कहीं यहां से देख लिया कहीं वहां से देख लिया, या फिर सीरियसली नहीं देखते, मतलब मन से नहीं देखते। ये सब पढ़ा रखा है फंडामेंटल्स में, जो 25-26 वीडियोस हैं उनमें सब में ये पढ़ा रखा है, बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है। ये कार नाउन है और माई जो है वो इसका डिटर्मिनर है, डिटर्मिनर ऑफ पोजेशन। ये एडजेक्टिव नहीं है। माई जो है वो कार की कोई क्वालिटी नहीं है, माई जो है वो कार का कोई फीचर नहीं है, माई जो है वो कार का कोई एट्रीब्यूट नहीं है, माई कार का कोई कैटेगराइजेशन नहीं है। My word लिखकर हम ये बता रहे हैं कि कार का ऑनर कौन है, कार किसका पोजेशन है, तो ये डिटर्मिनर ऑफ पोजेशन है। तो माई है, आवर है, योर है, हिज है, हर है, इन्हें पजेसिव केस के डिटर्मिनर कहा करो, एडजेक्टिव नहीं, ठीक है।